इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं difference between alcohol and phenol. Video को एंड तक देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही ज्यादा शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूं कि कैसे आप एक फॉर्मूले की मदद से आप पूरे पांच या छह या सात आप कैसे लिख सकते हो difference between alcohol and phenol. तो हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम Alcohol और फिनोल की डेफिनेशन लिखते हैं, तो देखते हैं किस तरीके से उसकी डेफिनेशन होती है। तो हम सबसे पहले हमारा देखते हैं कि हमारा Alcohol क्या होता है और फिनोल क्या होता है, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, Alcohol मतलब होता है आपका आर ओ एच, ठीक है, और फिनोल मतलब क्या होता है इस तरीके से आपका, ठीक है, किसी भी बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच लगा हुआ हो तो वो आपका फिनोल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे फिनोल की डेफिनेशन अगर देखें तो फिनोल की डेफिनेशन क्या होती है कि फिनोल ऐसा कंपाउंड होता है जिसमें क्या होता है कि ओ एच यानी हाइड्रोक्सिल जो आपको दिख रहा है उसका मतलब होता है ओ एच। तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो होता है वो डायरेक्टली अटैच होता है किसी भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ग्रुप। अब ये जो बेंजीन होती है वो क्या होती है, हमारा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ग्रुप होती है। लेकिन Alcohol में क्या होता है कि Alcohol में आपका एक एलिफेटिक कंपाउंड होता है जिससे हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप अटैच होता है। अब यहाँ पे हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप एक भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा डेफिनेशन था कि Alcohol क्या होता है, फिनोल क्या होता है। अब मैं आपको एक स्ट्रक्चर बता, बना के बताऊंगा और उसकी हेल्प से हम चार से पांच डिफरेंस ऐसे ही लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि ये जो हमने आर ओ एच लिखा है इसको हम कैसे लिख सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे मिथाइल Alcohol के लिए लिखूं तो क्या लिखेंगे हम, C H three O H, ठीक है। और यहाँ पे फिनोल का स्ट्रक्चर तो सेम ही होता है। अब मैं यहाँ पे आपको बताता हूं इसके बीच का डिफरेंस, ठीक है, क्या होता है। तो एक तो ये हो गया कि हमारा इसको हम बोल सकते हैं कि जनरल फॉर्मूला, ठीक है, ये भी हमारा सेकंड नंबर का है, यानी कि जनरल फॉर्मूला, ठीक है। तो इसका जनरल फॉर्मूला ये हो गया। यहाँ पे हम जनरल फॉर्मूला लिखेंगे तो सी एच थ्री की जगह आर कर लेंगे, तो ये हमारा जनरल फॉर्मूला हो गया। अब मैं इसमें एक चीज बताता हूं, इसका स्ट्रक्चर कैसा बनाते हैं। देखिए, देखिए इस तरीके से ओ और ऐसे एच होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो हमारा ये वाला जो एंगल होता है, ठीक है, अब आपको ये स्ट्रक्चर बनाते बनता है तो आप डिफरेंस लिख सकते हैं। तो इनके बीच का जो एंगल होता है वो कितना होता है, one zero eight point nine degree, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है, अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बताऊं तो कैसा बनेगा, बेंजीन ऐसे ही बनेगी, ओ इस तरह होगा और एच इस तरीके से होगा, ठीक है। तो जो इसके बीच का बॉन्ड एंगल होता है वो कितना होता है हमारा 109 डिग्री, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस हो गया। कैसे, तीसरे पॉइंट में आप क्या लिखेंगे कि bond angle between C and OH bond is 109 degree. इसमें भी आप लिख सकते हैं कि बॉन्ड एंगल जो होता है हमारा सी एंड OH बॉन्ड के बीच का जो होता है वो इतना होता है 108.9 डिग्री, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो सकता है, तीसरा डिफरेंस हो सकता है बॉन्ड एंगल। और आप इसकी टेंशन मत लीजिए, मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूं तो आप समझिए। और जो इसका परफेक्ट नोट या बिल्कुल लिखा हुआ अच्छा वाला नोट्स जो है उसकी पीडीएफ है, तो आप वहां जाके वो देख सकते हैं। अब इसके बाद देखते हैं हमारा फोर्थ नंबर का डिफरेंस क्या है। तो फोर्थ नंबर का डिफरेंस इसी स्ट्रक्चर में है, और वो क्या है हमारा इसी स्ट्रक्चर में कि जो इनके बीच का बॉन्ड लेंथ होता है कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का, वो होता है Alcohol में 142, यानी कि 142 पिकोमीटर होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, इनके बीच का जो ये वाला लेंथ होता है, यहाँ पे कार्बन होता है ऑक्सीजन, तो इनके बीच का बॉन्ड एंगल होता है 136 पिकोमीटर, ठीक है। मैं नेक्स्ट पेज में आपको लिख के दिखा देता हूं। Bond length between carbon and oxygen is 142 picometre, ठीक है। और यहां पे भी हम लिख सकते हैं bond length between carbon and oxygen is 136 picometre, ठीक है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अब फिर से हम उसी स्ट्रक्चर पे चलते हैं, क्योंकि उसी स्ट्रक्चर से आप बहुत सारे डिफरेंस लिख सकते हैं, मैंने आपको जैसे शुरू में बताया था। अब यहाँ पे एक चीज आपने सुनी है, हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, ठीक है। तो आपको पता है कि जो हमारा Alcohol होता है उसका sp3 हाइब्रिडाइजेशन होता है, ठीक है, और इसका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है वो sp2 होता है। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप किसी का Alcohol का आप स्ट्रक्चर देखें तो उसका होता है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और फिनोल जो होता है उसका स्ट्रक्चर अगर आप देखें तो फिनॉल का स्ट्रक्चर होता है ट्रायंगुलर शेप का होता है। फिफ्थ नंबर का डिफरेंस हो गया जिसको हम लिख लेते हैं sp3 हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, और इसमें हमारा sp2 हाइब्रिडाइजेशन। अब मैं आपको सिक्स्थ नंबर का डिफरेंस बताता हूं जो कि उसी स्ट्रक्चर में है। अब यहां पे एक चीज आपको पता है कि जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं उनमें रेजोनेंस होता है। रेजोनेंस होता है जैसे कि हमारा फिनोल है तो इसमें रेजोनेंस होता है और इसमें रेजोनेंस नहीं होता है। तो अगर हम सिक्स नंबर पे लिखें तो यहां पे क्या होगा कि Resonance are not possible, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, six number, resonance is possible. तो आपका ये क्या हुआ, सिक्स नंबर का डिफरेंस। अब मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं एक ही स्ट्रक्चर से आपको छह डिफरेंस कैसे बता दिए। अब आप चाहें तो बस आपको क्या बनना चाहिए कि ये स्ट्रक्चर आपसे बनाते बनता है, ये, ये चीज आपको समझ में आती है तो आप इससे इजीली छह लिख सकते हैं difference between alcohol and phenols. लेकिन अब हम आते हैं इसके बाद आगे के डिफरेंस में, ठीक है। तो सेवन नंबर का डिफरेंस क्या है देखते हैं। ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि ये हमारा क्या होता है एलिफेटिक कंपाउंड, और ये वाला क्या होता है आपका एरोमेटिक कंपाउंड। और जो अच्छे से लिखा हुआ है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अब यहाँ पे एलिफेटिक कंपाउंड क्या होते हैं और एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। तो ऐसे कंपाउंड जो इस तरीके से हो, मतलब कि जो चेन के कंपाउंड हो, चेन कंपाउंड में से मतलब कि आर की जगह हम कुछ भी ले सकते हैं, सी एच थ्री ले सकते हैं, ठीक है। आर की जगह हम C H three, C H three भी लिख सकते हैं, आर की जगह हम C H three, C H two, C H three भी ले सकते हैं, मतलब कि हम कोई सा भी एल्काइल ग्रुप ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एरोमेटिक कंपाउंड में क्या होता है कि ऐसे कंपाउंड जो कि हमारा बेंजीन रिंग को बियर करें, यानी बेंजीन रिंग पे से ही बने, जैसे कि फिनोल आपका ये स्ट्रक्चर क्या है आपका एरोमेटिक है, ठीक है। और एरोमेटिक में स्ट्रक्चर बताऊं तो जैसे कि आप, ठीक है, तो ये कुछ कंपाउंड जो है एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। ये हमारा सेवंथ नंबर का डिफरेंस था। एट नंबर पे क्या है हमारा, Alcohol जो होते हैं वो क्या होते हैं कि न्यूट्रल इन नेचर होते हैं, ठीक है। अब क्या है कि ये जो है हमारा एसिडिक इन नेचर होता है, तो ये एट नंबर का डिफरेंस हो गया। अब हम नाइन नंबर के डिफरेंस में चले तो इसकी डेंसिटी, ठीक है, तो हम इसकी डेंसिटी क्या होती है आप देखिए, डेंसिटी इसकी होती है seven eighty nine KG metre cube, मतलब कि एक मीटर का अगर हम कोई क्यूब बनाएं, ठीक है, एक मीटर का अगर हम कोई क्यूब बनाएं, ठीक है, तो उसके अंदर सेवन एट नाइन मतलब इतने केजी हमारा यहाँ पे फील होगा क्या, Alcohol. तो ये इसकी डेंसिटी हुई। और अगर हम इसकी बात करें फिनॉल की, तो इसकी डेंसिटी 1.07 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पे अगर हम एक सेंटीमीटर का कोई क्यूब बनाएं, ठीक है, तो इसके अंदर अगर हम फिल करेंगे फिनोल को तो वो हमारा कितना होगा, 1.07 ग्राम इसके अंदर फिल होगा। तो ये हमारा नाइन्थ नंबर का डिफरेंस हो गया।
अब हम आते हैं हमारे टेंथ नंबर के डिफरेंस पे, या फिर हम टेंथ नंबर पे उसका यूज बोल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो आपका Alcohol है उसको हम अल्कोहलिक बेवरेजेस के लिए यूज करते हैं, या फिर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में यूज करते हैं, इंक इंडस्ट्री में यूज करते हैं, बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज करते हैं। अब हमारा अल्कोहलिक बेवरेजेस क्या होता है, अल्कोहलिक बेवरेजेस मतलब कि जैसे कि शराब है, ये सब क्या है हमारा अल्कोहलिक बेवरेजेस को हम यूज करते हैं पीने के लिए, ठीक है। फार्मास्यूटिकल में आप देखते हैं कि खांसी की दवाई, ये सब दवाई जो होती है Alcohol के कंसंट्रेशन से ही मिला के बनती है। इंक में भी आपका Alcohol होता है, तो इन सब चीजों की इंडस्ट्री जो होती है इसमें भी यूज होता है आपका Alcohol. Phenol जो है वो सिर्फ किस लिए यूज किया जाता है, आपके एंटीसेप्टिक दवाइयां बनाने के लिए, ठीक है। ये दस आपने जो देखे ये हमारे क्या है, difference between alcohol and phenol. और मैंने बिल्कुल सिंपल वे में बताने की कोशिश की, क्योंकि आप कहीं पे भी अगर आप किसी भी एग्जाम में भी अगर लिखना चाहते हैं कि difference between alcohol and phenol आया, तो जो मैंने बेसिक सबसे पहले आपको छह बताए कि एक स्ट्रक्चर के हेल्प से आप छह डिफरेंस कैसे लिख सकते हैं, तो वो डिफरेंस को आपको बिल्कुल दिमाग में रहना है कि स्ट्रक्चर, अगर वो स्ट्रक्चर आपके दिमाग में है तो आप छह सात डिफरेंस अपने आप लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और इसी तरीके की वीडियोस आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इसी तरीके की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और हमारा ट्वेल्थ क्लास से रिलेटेड अभी organic chemistry चल रहा है, तो organic chemistry की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वो वीडियोस भी आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। और इसके साथ साथ वीडियो को खत्म करने से पहले हमारा इंस्टाग्राम पे पेज है tse.yt.official, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। और उसमें भी आप जाके हमें फॉलो कर सकते हो, क्योंकि हम उसमें नए नए अपडेट्स डालते रहते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा। Make easy, learn easy.